Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, जैसा कि आपको पता होगा कि आपके जून 2022 एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है उसको इग्नू की तरफ से अपडेट किया जा रहा है। हर दूसरे तीसरे दिन और कभी-कभी तो एक दिन छोड़ के भी आपका जो है रिज़ल्ट अपडेट किया जा रहा है इग्नू की तरफ से। उसी के साथ साथ आपके जो रीवैल्यूएशन है जून 2022 का और दिसंबर 2021 का, उसके भी रीवैल्यूएशन का रिज़ल्ट भी आपका अपडेट हो रहा है टाइम टू टाइम। सो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक स्टूडेंट का मैं आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगा, रीवैल्यूएशन का भी और आ, आ, जो Term end result है वो भी, और उसके बाद रीवैल्यूएशन का रिज़ल्ट और जो Term end result है उसको हम कंपेयर करेंगे कि उसमें क्या फ़र्क है और कितने स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के मार्क्स कैसे चेंज होते हैं रीवैल्यूएशन में। इसी बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। सो आप इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना। सो मैं आपको रिज़ल्ट दिखा देता हूँ पहले स्टूडेंट का। ये देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक स्टूडेंट का रिज़ल्ट है। लेफ़्ट साइड में आपको मिलेगा Term end result दो, जून 2022 और राइट साइड में आपको दिख रहा होगा जून 2022 रीवैल्यूएशन का रिज़ल्ट। सो यहाँ पर आ, ये जो भी इसने सारे इस स्टूडेंट ने सारे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई किया है वैसे तो, लेकिन अभी सिर्फ छः छः रिज़ल्ट ही आए हैं रीवैल्यूएशन के। सो मैं आपको उनको ही कंपेयर करके दिखा देता हूँ। आगे जैसे जैसे रिज़ल्ट आते जाएंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। सो पहला सब्जेक्ट में आप देख ले, देख सकते हैं कि यहाँ पर B E G one forty two में, B E G one forty two में इसके पहले थे फिफ्टी एट और रीवैल्यूएशन के बाद B E G one forty two में आप देख सकते हो यहाँ पर फोर्टी नाइन हो गए। या यहाँ पर देखिए फिफ्टी एट से फोर्टी नाइन हो गए, यानी कि नौ मार्क्स कम हो गए। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि रीवैल्यूएशन में अगर आपके मार्क्स कम हो जाते हैं किसी सब्जेक्ट में, पहले आपके ज़्यादा मार्क्स आए थे और रीवैल्यूएशन के बाद अगर उसमें मार्क्स आपके डिक्रीज़ हो जाते हैं, तो इस केस में इग्नू में वही मार्क्स आपके रियल मार्क्स माने जाएंगे जो ज़्यादा हैं। अगर आपके रीवैल्यूएशन के मार्क्स ज़्यादा हैं तो आपके रीवैल्यूएशन के मार्क्स कंसिडर किए जाएंगे। अगर आपके Term end के ज़्यादा हैं तो आपके Term end के मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट किए जाएंगे। सो उस बात के लिए आप चिंता मत करना कि आपके मार्क्स कम हो गए हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपके मार्क्स पहले ज़्यादा थे तो आपके वही मार्क्स ग्रेड कार्ड में अपडेट किए जाएंगे। सो दूसरे सब्जेक्ट में देखते हैं B E G one forty five में पहले फिफ्टी थ्री हंड्रेड में से, उसके बाद B E G one forty five में रीवैल्यूएशन के बाद फिफ्टी फाइव हो गए, यानी कि दो मार्क्स बढ़ गए। उसके बाद फिर B E G G one seventy one पहले फोर्टी सेवन थे हंड्रेड में से, उसके बाद सिक्सटी हो गए, यानी कि फोर्टी सेवन से सिक्सटी हो गए। फोर्टी सेवन से सिक्सटी, इसका मतलब कि थर्टीन मार्क्स बढ़ गए। सो थर्टीन मार्क्स का यहाँ पर देख सकते हो आप इंक्रीज़ हो चुके हैं।
उसके बाद B E G S one eighty six पहले फिफ्टी फाइव थे हंड्रेड में से, और उसके बाद रीवैल्यूएशन के बाद B E G S one eighty six में सेवेंटी टू हो गए। इसका मतलब सेवनटीन मार्क्स बढ़ गए। तो सेवनटीन मार्क्स का इंक्रीज़ हो गया है यहाँ पर। तो देख सकते हो इतने सेवनटीन मार्क्स भी आपके बढ़ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका एग्ज़ाम अच्छा गया था तो रीवैल्यूएशन में आपके सेवनटीन मार्क्स बढ़ सकते हैं, ये आपके सामने प्रूव है। उसके बाद आते हैं B H D E one forty three पर। पहले फोर्टी नाइन थे हंड्रेड में से और रीवैल्यूएशन के बाद कम हो गए फोर्टी फोर। ये फिर दोबारा से वही केस हो गया, इसमें मार्क्स और डिक्रीज़ हो गए। तो दूसरा सब्जेक्ट है आपका B S O G one seventy six, पहले हंड्रेड में से फोर्टी आए थे, अब हंड्रेड में से फिफ्टी फाइव हो गए रीवैल्यूएशन के बाद, यानी कि पंद्रह मार्क्स बढ़ गए। सो आप देख सकते हो यहाँ पर पंद्रह, तेरह, सत्रह इस तरह से मार्क्स बढ़ रहे हैं और किसी किसी सब्जेक्ट में तो सिर्फ दो ही मार्क्स इंक्रीज़ हुए हैं। सो अगर जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है कि अगर आपको लगता है कि आपके जो एग्ज़ाम है वो अच्छा गया है तो आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके लिए आपको रीवैल्यूएशन का फॉर्म भरना पड़ेगा। आपको पता है उसकी प्राइस मैं दोबारा बता देता हूँ। अगर आप सिर्फ रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करते हो तो आपके सात सौ पचास रुपये पर सब्जेक्ट लगता है, और, और अगर आप फ़ोटो कॉपी के लिए भी अप्लाई करोगे साथ में सो आपका आठ सौ पचास रुपये पर सब्जेक्ट लगता है। सो प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। सो अगर आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि मेरा एग्ज़ाम अच्छा ही गया था तो तभी आप, मैं रिकमेंड करूँगा कि आप उसको अप्लाई करना, वरना आप री एग्ज़ाम भी दे सकते हो, उसमें आपके पैसे कम लगते हैं। सो अगर आप कोई फाइनेंशियल इशू नहीं है तो आप रिवैल्यूएशन के ज़रूर अप्लाई करना, इसमें आपके मार्क्स इंक्रीज़ हो सकते हैं और कितने इंक्रीज़ हो सकते हैं ये मैंने आपको इस वीडियो में दिखा दिया। सो आपके लिए अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी है आपको, सो इस वीडियो को ज़रूर प्लीज़ लाइक करना और इस तरह की IGNOU की अपडेट्स के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। So thanks for watching this video, thank you so much.